एशिया कप के लिए इंडिया का स्क्वाड अनाउंस हो चुका है। संजय मांजरेकर हमारे साथ है। हमारे मित्र अजीत आगरकर ने इसकी घोषणा की आज। आपसे जानना चाहूंगा, पहला रिएक्शन आपका, खुश है इस 17 मैन स्क्वाड से?
बहुत खुश हूँ क्योंकि अ, हमारे प्लेटफॉर्म पे और दूसरे और प्लेटफॉर्म पे एक हमको रिक्वेस्ट की गई थी कि अगर आप एशिया कप का स्क्वाड चुनते तो कैसा होगा, तो बहुत सिमिलर ये स्क्वाड था मेरे जो अनाउंस हुआ है, तो मैं स्पेशली ज़्यादा खुश
आपका देख के ही अजीत ने फिर आपने व्हाट्सएप किया होगा स्क्वाड को। चलिए सीरियस बातें करते हैं।
हूँ। हम्म।
सबसे बड़ी न्यूज़ है कि केएल राहुल और श्रेयस अय्यर वापसी करने जा रहे हैं, दोनों शामिल हो चुके हैं स्क्वाड में। क्या आप उम्मीद रखते हैं कि हम पहले ही मैच में पाकिस्तान के खिलाफ इतने लंबे इंजरी ले ऑफ के बाद ऐसे हाई प्रेशर मैच में इनको मौका मिलेगा?
देखिए, एशिया कप क्योंकि वर्ल्ड कप के पहले आ रहा है तो उसका इम्पोर्टेंस उस तरीके से थोड़ा सा कम है। यानी अगर ये एक ही टूर्नामेंट होता एक साल में तो शायद उसके लिए आप बेस्ट टीम आपकी खड़ी करते। ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है श्रेयस अय्यर का मैच फिटनेस देखने के लिए, केएल राहुल का मैच फिटनेस देखने के लिए। और मैं समझता हूँ कि पहले मैच में ही उनको खिलाएं क्योंकि वक्त अभी ज़्यादा नहीं है। पाँच सितंबर को टीम अनाउंस की जाएगी, तो श्रेयस अय्यर, केएल राहुल को जितने मैचेस खिला सकते हैं आप खिलाइए, मैच फिटनेस उनका देखें।
हम्म। मौका, आप मौके की बात करते हैं और ये कितना अच्छा मौका है तिलक वर्मा के लिए, लेकिन अगर श्रेयस और राहुल खेलेंगे तो क्या हम तिलक वर्मा को फर्स्ट इलेवन में देख पाएंगे कि क्या वो सिर्फ एक रिजर्व ऑप्शन है? आप कितने खुश हैं तिलक वर्मा के ओडीआई कॉल अप से?
बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि सब मैंने जो भी लोग देख रहे हैं उनमें कुछ खास बात आती है क्योंकि एक तो बैटिंग बहुत सिंपल है उनकी, बड़ा गेम उनके पास है, रेंज काफ़ी अच्छा है। कई लोग सोचेंगे टी ट्वेंटी बैटिंग पे आप कैसे इनको सिलेक्ट कर सकते हो फिफ्टी ओवर्स क्रिकेट में, लेकिन अगर आप उनका डोमेस्टिक परफॉर्मेंस देखें, लिस्ट ए करियर जो होता है फिफ्टी ओवर्स क्रिकेट का, तो ज़्यादा खेले नहीं, लेकिन पच्चीस मैचेस में पाँच सौ किए हैं उन्हें, यानी फाइव हंड्रेड और स्ट्राइक रेट सौ का है।
हम्म।
तो डोमेस्टिक क्रिकेट की परफॉर्मेंस भी है फिफ्टी ओवर्स क्रिकेट में, और जब बंदा फॉर्म में होता है ना, कॉन्फिडेंस हाई होता है, तब उनको सिलेक्ट करना चाहिए। अगर राहुल और श्रेयस अय्यर फिट हो तो शायद उनको मैच ना मिले, लेकिन एक समस्या जो खड़ी होती है फिर भारत के लिए कि पहले छः या सात बल्लेबाज आपके राइट हैंडर्स होंगे केवल।
हम्म। तो अगर उस समस्या का समाधान आपको सजेस्ट करना होगा भारत को, तो क्या ईशान किशन ओपनिंग करेंगे एज अ लेफ्ट हैंडर और शुभमन और विराट कोहली थ्री फोर पे आएंगे, या फिर क्या तिलक वर्मा ऑटोमेटिकली इलेवन में आपके होंगे क्योंकि लेफ्ट हैंड ऑप्शन आपके लिए जरूरी होता है?
देखिए, केएल राहुल अगर फिट हो तो वो होंगे कीपर बैट्समैन पहले चॉइस, तो उनको खिलाना ही होगा और वो नीचे खेलेंगे। तो फिर वन टू तो गिल और रोहित है, फिर विराट को नंबर तीन पे आप खिला सकते हैं, लेकिन तिलक वर्मा को आपको डालना ही होगा क्योंकि आजकल की तारीख में अगर आप छः या सात राइट हैंडर्स बल्लेबाज लगातार खिलाएंगे तो बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट वो एक वीकनेस मैं कहूँगा टीम्स करेगी।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं एक लेफ्ट हैंडर्स को लाना होगा। अगर KlRahul कीपर बैटर अगर वो फिट नहीं रहे और ईशान किशन अगर आए तो वो नंबर तीन पे मुझे बिल्कुल आइडियली सूटेड लगते हैं। फिर विराट कोहली को नंबर चार पे खेलना चाहिए जो उनका टेस्ट में नंबर है, चार, नंबर चार।
हम्म। चलिए गेंदबाजी के बारे में बात करते हैं। Full strength fast bowling lineup इसे हम मान सकते हैं। बुमराह की वापसी, प्रसिद्ध कृष्णा, सिराज और शमी। ऐसा लग रहा है कि एक्स्ट्रा सीमर का उपयोग रोहित शर्मा को ज़्यादा करना होगा और रिस्ट स्पिनर एक ही है, उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन फर्स्ट फॉर द सीमर्स आपकी ऑर्डर क्या होगी? बुमराह तो पहले खेलेंगे ही, उनके साथ बेस्ट सीम अटैक क्या है india की?
मैं समझता हूँ कि बुमराह तो लीड करेंगे पैक को, और जिस तरह से वापसी उन्होंने की और जिस तरह की गेंदबाजी की, लगता है कि उनके और दूसरे जो भारत के फास्ट बॉलर्स है वाइट बॉल cricket में काफ़ी अंतर है। MohammedShami होंगे, मोहम्मद सिराज होंगे, number two Siraj, number three MohammedShami और फिर हार्दिक पांड्या आपके फोर्थ सीमर।
हम्म।
लेकिन फूड चेन अगर सिर्फ आप देखें फास्ट बॉलर्स की तो शायद प्रसिद्ध कृष्णा शार्दुल के आगे एज अ बॉलर आएंगे, लेकिन अगर हार्दिक पांड्या नहीं होते तो शायद शार्दुल ठाकुर को जगह मिलती, क्योंकि थोड़ी बल्लेबाजी भी आपको चाहिए।
हम्म। KuldeepYadav इकलौते रिस्ट स्पिनर, नो युजवेंद्र चहल, आपकी राय?
मुझे लगता है कि सिलेक्टर्स ने देखा इर्द गिर्द और देखा कि कोई एक्साइटिंग ऑप्शन नज़र नहीं आ रहा फिफ्टी ओवर्स cricket के लिए। चहल जो पहले चार साल पहले के युजवेंद्र चहल थे फिफ्टी ओवर्स cricket में, शायद उस तरह का इम्पैक्ट हम उनसे नहीं देखते, टी ट्वेंटी में ज़रूर देखते। तो KuldeepYadav एकमात्र एक विकेट टेकिंग स्पिनर है, जो मैं समझता हूँ थोड़ी सी एक समस्या है, क्योंकि जो जो दूसरे स्पिनर्स हैं अक्षर पटेल और जाडेजा, वो थोड़े से डिफेंसिव रन रोकने वाले स्पिनर्स हैं। कुलचा की जो एक बात थी थोड़े साल पहले, वो अब फिर से भारत भारतीय cricket में नजर नहीं आ रही।
हम्म, ऐसा कोई नाम जो आप चाहते थे कि इस स्क्वाड में शायद हो, जो इस टीम मैनेजमेंट ने नहीं सिलेक्ट किया है? अश्विन की थोड़ी सी बात हो रही है कि does India need an off spinner, या फिर वॉशिंगटन सुंदर, अर्शदीप जो लेफ्ट आर्मर है, संजू सैमसन जो सिर्फ रिजर्व प्लेयर के, के तौर पे इस स्क्वाड में होंगे, सूर्य कुमार यादव के साथ अब भी परसिस्ट कर रहे हैं। आप इन सारे नाम्स में से ऐसा कोई जो आपको लगा कि हाँ शायद इसको और थोड़ा खेलना चाहिए था?
शायद एक स्पिनर आना चाहिए था। अश्विन अभी मैं समझता हूँ एक वाइल्ड कार्ड एंट्री हो सकते हैं वर्ल्ड कप के लिए, क्योंकि अगर Asia Cup में ये एक्सपीरियंस भारत ने पाया कि बीच में जो होते वहाँ पर अगर उनको विकेट्स नहीं मिलती, फिर सेट बल्लेबाज आपके डेथ ओवर्स खेलते हैं और वहाँ पर फिर डेथ बॉलिंग पे बहुत ज़्यादा प्रेशर आता है। कुलचा जो बात कर रहे थे कि बीच में तीन चार विकेट्स लेके मैच को वहाँ पर ही ख़त्म करते, तो अगर वो समस्या रही तो शायद उनको खोजना पड़ेगा एक विकेट टेकिंग स्पिनर जो अभी उनके नज़र में है नहीं।
हम्म।
तो अगर कोई बाहर से पूछ के Domestic लेवल पे कि कोई ऐसा विकेट टेकिंग स्पिनर है या फिर स्पिनर ऑफ स्पिनर, तो शायद उनको एक एक्सपेरिमेंट के तौर पे लेके आते हैं अक्षर पटेल की जगह, क्योंकि दो जाडेजा और अक्षर पटेल बहुत ही सिमिलर खिलाड़ी है।
हम्म।
Asia Cup के लिए शायद आप अक्षर पटेल को रेस्ट कर सक, करा सकते थे और ऐसा एक कोई विकेट टेकिंग स्पिनर की खोज करते।
हम्म।